नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel jenny education पे। आज हम बात करेंगे कुछ ऐसी दवाइयों के बारे में, Medicine के बारे में जिनका उपयोग सबसे ज़्यादा किया जाता है। तो आपको भी इन दवाइयों के बारे में ज़रूर जानना चाहिए कि ये दवाइयाँ कौन सी बीमारी में काम आती है, इनका क्या उपयोग है। वीडियो को पूरा देखेगा दोस्तों, बहुत अच्छी जानकारी मिलने वाली है इस वीडियो में। इसका पार्ट वन हमने बना लिया है और ये पार्ट टू हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। चलिए बात करते हैं। सबसे पहली Medicine है हमारी cheston cold tablet. इसका नाम बहुत बार सुना होगा दोस्तों आपने, cheston cold. इसका उपयोग देखिए नाम से ही पता चल रहा है, cheston cold यानी इसका उपयोग सर्दी जुकाम के लिए किया जाता है। अगर आपको सर्दी जुकाम हो जाता है, नाक से पानी आता है, आंखों से पानी आता है और बुखार भी आता है, तब इस टैबलेट का उपयोग किया जा सकता है। साथ ही साथ एलर्जी अगर हो जाती है, जैसे कि एलर्जी की वजह से भी कभी कभार नाक से पानी आने लगता है, आंखों से पानी आने लगता है, तो इस टैबलेट का उपयोग किया जा सकता है। इसके अलावा ये बुखार के उपचार में काम आती है और नाक से पानी आना, आंखों से पानी आना, तो ये जो cheston cold tablet है, इसी एक ही टैबलेट से सारे काम हो जाते हैं। जैसे कि सर्दी जुकाम, बुखार, नाक से पानी आना, आँख से पानी आना, ये सभी के लिए आ, काम आती है। इसके लिए आपको कोई दूसरी टैबलेट यूज़ करने की ज़रूरत नहीं होगी, एक ही टैबलेट से ये सारी बीमारियों को ख़त्म कर सकती है। उसके बाद नेक्स्ट टैबलेट की बात करते हैं, combiflam plus tablet. Combiflam plus tablet दोस्तों ज़्यादातर उपयोग की जाने वाली दवाई है। इसका उपयोग दर्द को कम करने के लिए किया जाता है। अगर आपके शरीर में किसी भी प्रकार का दर्द होता है तो उस दर्द को ये कम करती है, जैसे कि सिर दर्द हो सकता है, पीठ का दर्द हो सकता है, बुखार आना और गठिया और दांत के दर्द को ये ठीक करती है। यानी शरीर में किसी भी प्रकार का पेन है, चाहे वो दांत का दर्द हो, बुखार हो, पीठ का दर्द हो, जोड़ों का दर्द हो, सिर दर्द हो, सभी प्रकार के दर्द को ये कम करती है combiflam प्लस टैबलेट। इसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट टैबलेट है ciplactin tablet. Ciplactin tablet का उपयोग दोस्तों दो तरीके से किया जाता है। सबसे पहला उपयोग है इसका एलर्जी के उपचार में। अगर आपको एलर्जी हो जाती है शरीर में और स्किन पर रैशेस होने लगते हैं, खुजली होने लगती है या सूजन आ जाती है, तो ये एलर्जी के लक्षणों से राहत दिलाती है ciplactin tablet. इसके अंदर साइप्रोहेप्टाडिन एक्टिव इंग्रेडिएंट है। दूसरा, इसका उपयोग भूख को बढ़ाने के लिए किया जाता है। अगर आपको भूख कम लगती है तो अगर आप इसका उपयोग करते हैं तो उसकी वजह से आपको भूख लगेगी और आप ज़्यादा से ज़्यादा खाना खाओगे और आपका वेट गेन हो सकता है। तो जो डॉक्टर है ज़्यादातर सिप्लेक्टिन को भी प्रिस्क्राइब करते हैं जिसको भूख कम लगती है, अगर बॉडी बनानी होती है तो सिप्लेक्टिन का उपयोग किया जा सकता है। तो इसके दो उपयोग हैं, एलर्जी के ट्रीटमेंट में और भूख बढ़ाने के उपचार में इसका उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट टैबलेट है ये है limcee tablet. Limcee tablet बहुत बार सुना होगा दोस्तों, इसका नाम भी आपने। इसका उपयोग विटामिन की कमी को दूर करने के लिए किया जाता है। अगर आपके शरीर में विटामिन सी की कमी हो गई है तो उस कमी को ये दूर करेगी और प्रेगनेंसी के दौरान इसका उपयोग किया जाता है। जो विमेंस है प्रेगनेंसी के दौरान इसको प्रिस्क्राइब की जाती है ताकि जो है इम्यूनिटी ये स्ट्रॉन्ग करती है, थकान वगैरह नहीं होती है। और लंबी बीमारी के बाद जो थकान आती है, जैसे कोई लंबे समय से बीमार है, बीमारी के बाद उनमें कमजोरी आ जाती है, थकान होने लगती है, तो इस टैबलेट का उपयोग कर सकते हैं। और इसके अलावा ये हमारे शरीर में आयरन के अवशोषण को बढ़ाती है। आयरन का जो अवशोषण है उसको बढ़ाएगी तो हमारे शरीर में खून में आयरन की कमी भी नहीं होगी। इसके अलावा ये हमारे शरीर में स्किन और जो टिश्यू होते हैं उनकी मरम्मत करती हैं, तो इसकी वजह से हमारी जो स्किन है वो हेल्दी रहती है और बालों के लिए भी ये काफ़ी फ़ायदेमंद है। हमारे शरीर में फ्री रेडिकल की वजह से जो डैमेज होता है उसको भी ये रोकती है limcee tablet. इसके बाद नेक्स्ट जो Medicine है हमारी वो है लोमोफेन टैबलेट। लोमोफेन टैबलेट इसके अंदर लोपेरामाइड है दोस्तों, ये भी काफ़ी प्रचलित दवाई है, बहुत बार इसका नाम आपने सुना होगा। कब? जब दस्त हो जाती है तो इसको प्रिस्क्राइब किया जाता है। तो इसका उपयोग दस्त के इलाज में किया जाता है, जैसे कि डायरिया हो जाता है और इरिटेबल बाउल सिंड्रोम। तो ऑल ओवर अगर हम बात करें तो इसका उपयोग डायरिया या दस्त के इलाज में किया जाता है। नेक्स्ट जो हमारी Medicine है वो है augmentin tablet. Augmentin tablet दोस्तों जब भी आपको कोई इन्फेक्शन हो जाता है तो ज़्यादातर डॉक्टर यही प्रिस्क्राइब करते हैं, जैसे कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन। बैक्टीरिया की वजह से आपके शरीर में कोई इन्फेक्शन होता है तो उस इन्फेक्शन को ये रोकती है, जैसे कि टॉन्सिलाइटिस। अगर आपके गले में टॉन्सिल हो जाते हैं, गले में खराश होने लगती है, टॉन्सिल हो जाते हैं और दर्द होने लगता है और उसकी वजह से कभी-कभार बुखार भी आ जाता है, तो इस अगमेंटिन का उपयोग किया जा सकता है क्योंकि इसके अंदर अमोक्सिसिलिन है और इसका उपयोग जो है श्वास नलिका का संक्रमण रोकने के लिए भी किया जाता है। अगर आपकी श्वास नली में फेफड़ों में इन्फेक्शन हो जाता है तो उसको रोकने के लिए भी इस टैबलेट का उपयोग किया जा सकता है। साथ ही साथ मूत्र मार्ग के संक्रमण को रोकने के लिए, अगर आपके शरीर में कोई चोट लग गई है, घाव हो गया है, तो उसके संक्रमण को रोकने के लिए और हड्डियों के संक्रमण को रोकने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। या फिर शरीर में किसी भी प्रकार का संक्रमण हो गया है तो ये टेबलेट क्या करेगी, बैक्टीरिया को मारेगी और उसके इन्फेक्शन को बढ़ने से रोकेगी। इसके बाद नेक्स्ट जो हमारी Medicine है वो है विटामिन ई कैप्सूल। दोस्तों विटामिन ई कैप्सूल बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है आज के टाइम में हम देखें तो। विटामिन ई कैप्सूल का उपयोग कब करते हैं? जब आपके शरीर में विटामिन ई की कमी हो जाती है। विटामिन ई की कमी को पूरा करने के लिए, और ये त्वचा को हाइड्रेट होने से बचाती है और उसे चमकदार बनाती हैं। यानी अगर आप इसका उपयोग करेंगे तो आपकी जो त्वचा है वो हाइड्रेट नहीं होगी, ड्राई नहीं होगी और वो चमकदार बनेगी।
इसके अलावा ये एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है विटामिन ई का कैप्सूल और ये रिंकल को मिटाता है। अगर आपके चेहरे पर झुर्रियाँ आ गई हैं तो उसको ये मिटाएगा, कम करेगा और जो सेल का रीजनरेशन है उसको ये बढ़ाएगा ताकि चेहरे पर झुर्रियाँ वगैरह नहीं आएंगी। और इस, ये जो कैप्सूल है बालों के लिए भी काफ़ी अच्छे हैं, हेल्दी हेयर के लिए बहुत अच्छा कैप्सूल है ये। तो दोस्तों आज हमने बात किया कौन-कौन सी medicine किस काम आती है। इसका जो नेक्स्ट पार्ट आएगा वो जल्दी हम बना लेंगे। इसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करके रखना होगा ताकि जो भी नई वीडियो आएगी उसका नोटिफिकेशन आपको जल्दी से मिल जाएगा और आप वीडियो देख पाएंगे। तो चैनल पर अगर आप नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर कीजिएगा। Thank you very much for watching this video.